गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि आप लोग एकदम अच्छे होंगे, आपकी पढ़ाई एकदम ठीक ठाक से चल रही होगी और आप लोग अपनी लाइफ को थोड़ा बहुत तो एंजॉय कर ही रहे होंगे। आइए दोस्तों, आज की बात की शुरुआत हम लोग फिर से एक कोर्स के साथ करते हैं। देखिए क्या कोर्स आपके लिए लेकर मैं आया हूँ आज, कि मंजिल मिल ही जाएगी भटकते भटकते ही सही। ओके, मंजिल मिल ही जाएगी भटकते भटकते ही सही, गुमराह तो वो है जो घर से निकलते ही नहीं। ठीक है दोस्तों, काफ़ी शानदार लाइन्स है, एक दो बार समझ लीजिए, काफ़ी शानदार लाइन्स है। ओके, कि यदि निकले हैं कोई रास्ता पर तो कहीं ना कहीं तो पहुंच ही जाएंगे, लेकिन जो निकलते ही नहीं है वो कहाँ से कहीं पहुंच पाएंगे। ओके, मेन सार ये था। अब हम लोग चलते हैं अपने करंट अफेयर्स की ओर, और आपको पता ही है कि आज से हम लोग कंट्री न्यूज़ भी शुरू करने वाले हैं और आज का फोकस कंट्री हम लोग का है श्रीलंका। ओके, आज हम लोग श्रीलंका के बारे में जानेंगे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए अब अपने करंट अफेयर्स की ओर चलते हैं। तो दोस्तों आज है चार जून और आने वाले कुछ समय में हम लोग आज के इम्पोर्टेंट करंट अफेयर्स को देखेंगे और साथ ही साथ एक्स्ट्रा मसाला के प्रश्नों को भी देखेंगे जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। ओके, आपसे गुजारिश है, आप में से जो भी चैनल पर नए हैं प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, कोई जोर ज़बरदस्ती नहीं है, अच्छा लगे तब। ओके, ताकि बेल आइकन को प्रेस करने पर यह होगा कि कोई भी हमारी वीडियो जाएगी, नई वीडियोज कोई भी टॉपिक पर, तो आपके पास नोटिफिकेशन चला जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो एज यूजुअल हम लोग देखते हैं कि सबसे पहले कि आज का एजेंडा क्या है, आज हम लोग क्या-क्या करने वाले हैं इस वीडियो में। तो इंटरनेशनल न्यूज़ के बारे में जानेंगे, नेशनल न्यूज़ को देखेंगे, कुछ अपॉइंटमेंट के बारे में जानेंगे, सरकार की स्कीम्स के बारे में जानेंगे, इंपॉर्टेंट डेज के बारे में जानेंगे, या फिर वो नेशनल हो या इंटरनेशनल हो, और साथ ही साथ कंट्री न्यूज़ के बारे में जानेंगे। ठीक है, और आज जो हमारा कंट्री न्यूज़ है वो श्रीलंका है। ओके, तो आइए अब सबसे पहले हम लोग कंट्री न्यूज़ की तरफ चलते हैं, या सबसे पहले सुर्खियों को देख लिया जाए। चलिए शुरुआत सुर्खियों से ही करते हैं, देखते हैं इंटरनेशनल न्यूज़ हमारा क्या है। आईसीएमआर संगठन पैन बायो कोविड नाइन्टीन नामक दूसरे घरेलू रैपिड एंटीजन टेस्ट किट को मंजूरी दी है। अब रैपिड एंटीजन टेस्ट किट क्या होता है ये सारी बातें तो आपको पता ही होगी, नहीं पता है तो आगे इसका डिटेलिंग किया जाएगा, बने रहिए हमारे साथ। अगला है कि आज के दिन मतलब कि चार जून को हर एक वर्ष हिंसा के शिकार मासूम बच्चों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। इंग्लिश में यदि हम बात कर ले तो international day of innocent children victims of aggression. ठीक है, चलिए ये सब यूएन के द्वारा कारनामा होते रहता है। अगला न्यूज है कि भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच औद्योगिक ऊर्जा दक्षता को बढ़ावा देने के लिए एक नया कार्य प्रवाह शुरू किया गया है। ये हमारा यूके है। ओके, चलिए नेक्स्ट की तरफ हम लोग चलते हैं कि नासा ने 2028 और 2030 के बीच शुक्र पर दो नए रोबोटिक मिशन डेविंसी प्लस और वेरिटास शुरू करने की अपनी योजना की घोषणा की है। ओके, 2028 और 2030 की बात अभी चल रहा है, अगला साल का पता नहीं। चलिए नेशनल न्यूज़ की तरफ हम लोग चलते हैं। तीन जून को आई नीति आयोग की एसडीजी इंडिया इंडेक्स 2020-21 रिपोर्ट के अनुसार केरल राज्य शीर्ष स्थान पर है और नीचे सबसे आपको बिहार दिखेगा। ओके, इसके बारे में भी हम लोग जानेंगे, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की जो रैंकिंग है इसके बारे में। ओके, तब तक अगले न्यूज़ को देखते हैं कि भारत के साथ एडीबी ने सिक्किम में सड़क उन्नयन परियोजना की तैयारी का समर्थन करने के लिए तत्परता वित्त पोषण ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। करीब 200 करोड़ के आसपास का ये ऋण है। ओके, अगला है कि केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने तिलहन और दलहन फसल के लिए अधिक उपज देने वाली किस्मों के बीज वितरित करके एक बीजी एक बीज मिनी किट कार्यक्रम का शुभारंभ किया है। ये नरेंद्र सिंह तोमर साहब हैं। अगला न्यूज हमारा है और आज का लास्ट न्यूज होगा कि हाल ही में गुजरात में केंद्रीय गृह मंत्री श्री अमित शाह के द्वारा नौ ऑक्सीजन संयंत्रों का उद्घाटन किया गया है। साथ ही साथ इन्होंने ये भी बताया कि हाँ भाई, मोदी सरकार के नेतृत्व में हम लोग कोरोना के दूसरे लहर पर काबू करने में मतलब सफल हो गए हैं। अब बहुत ही कम समय में हम लोग सफल हो गए। तो आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं कंट्री न्यूज़ के साथ, और ध्यान रखिएगा कि आज का हमारा फोकस कंट्री या कंट्री न्यूज़ कह लीजिए कौन सा है, श्रीलंका है। तो आइए मैप की ओर चला जाए, वर्ल्ड मैप की ओर चलते हैं। दोस्तों आपके सामने पूरा का पूरा ग्लोब दिख रहा होगा, दिख रहा है ना? और ये ग्लोब में आपको पता है कि ये हमारा एशिया का पार्ट हो गया, और एशिया में आप लोग चलिएगा तो जो दक्षिण एशिया का भाग है उसमें एक छोटा सा देश है श्रीलंका। ओके, तो ये तो आपको पूरे वैश्विक स्तर पर श्रीलंका को मैंने दिखाया। अब आइए थोड़ा सा श्रीलंका की ओर चला जाए। तो ये देखिए श्रीलंका का मैप है, काफ़ी जूम करके दिया गया है ताकि आपको पढ़ने में आसानी हो। बाकी आपको पता ही है कि श्रीलंका का आकार कैसा है। तो सबसे पहले आकार पर ही चर्चा करते हैं, दो तीन प्रश्न इससे ही आसानी से बन जाएंगे। ठीक है, ये आपको श्रीलंका दिख रहा होगा। आकार में आपको कैसा लग रहा है देखने में? आंसू की तरह लग रहा है ना? तो ध्यान रखिएगा, ये सारे पॉइंट नोट आउट करते जाइएगा कि कौन-कौन सा पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, श्रीलंका को अन्य किस-किस नामों से जाना जाता है। क्योंकि ये आंसू की बूंद जैसा लग रहा है आपको देखने में, इसलिए इसको आंसू की बूंद कहा जाता है। ठीक है, हाँ, पश्चिम के जो लोग थे, जो यूरोपियन थे, इसको पूर्व की मोती कहा करते थे। क्या? पूर्व का मोती। तो यदि आपसे प्रश्न पूछ दे कि भाई पूर्व का मोती किसे कहते हैं, तो श्रीलंका को। ओके, श्रीलंका आइलैंड टाइप का है तो इसे रत्नद्वीप कहा जाता है। क्या? रत्नद्वीप। ठीक है, तो ये सारे प्रश्न आपसे डायरेक्ट पूछे जाते हैं कि भाई रत्नद्वीप किससे कहा जाता है या किस देश का एक अन्य नाम रत्नद्वीप भी है। तो आप लोग ध्यान रखिएगा श्रीलंका का। ओके, थोड़ा सा प्राचीन समय में चलिए, कहने का मतलब है कि थोड़ा सा पहले की बात जानिए कि पहले इसको किस नाम से जानते थे। तो सबसे पहले इसको तपोवन नाम से जाना जाता था। क्या दोस्तों? श्रीलंका को सबसे पहले तपोवन के नाम से जाना जाता था। लेकिन जब यूनानी लोग इधर आए, भारत आए, तो इसको टेप्रोबेन, क्या उनको तपोवन तो बोलने आ नहीं रहा था, तो किसी तरह से टेप्रोबेन बोले। ध्यान रखिएगा क्या बोले, टेप्रोबेन। तो आपसे पूछ देता है कि टेप्रोबेन किसे कहा गया है या टेप्रोबेन किस देश को कहा जाता है यूनानियों के द्वारा। तो आप लोग ध्यान रखिएगा टेप्रोबन रोमन या यूनानियों के द्वारा कहा गया है श्रीलंका के बारे में। ओके, और आपको पता ही होगा कि श्रीलंका जो है बौद्ध धर्म में पहले बहुत ज़्यादा मानता था। यहाँ भी बौद्ध धर्म की एक मूर्ति है, सॉरी बौद्ध धर्म का एक मंदिर है। ये सारी बातें तो आपको पता ही होगा।
अब थोड़ा सा श्रीलंका के बारे में और बात जानिए कि ये भारत से, मैं थोड़ा सा ये इस पोर्शन को जूम करता हूँ, मैक्सिमम जूम हो चुका है। ये भारत से जुड़ा हुआ है, पार्क ऑफ स्ट्रेट से अलग होता है। ओके, जो पार्क स्ट्रेट है, पार्क स्ट्रेट, ओके, इससे ये अलग होता है भारत से। ध्यान रखिएगा, ये दो आपको मिलेगा खाड़ी देखने को, कौन कौन सा, एक गल्फ ऑफ मन्नार मिलता है और एक उधर पाल्क स्ट्रेट मिलता है। इधर गल्फ ऑफ मन्नार, इधर पाल्क स्ट्रेट। तो आपसे प्रश्न क्या पूछा जाता है, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। अब मैं इसके रियल मैप की ओर चल रहा हूँ। ये देखिए, ये हमारा इंडिया है, ओके, और ये मान लीजिए ये बीच में राम सेतु बना था, इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। पहले ये देखते हैं, ये आपको पाल्क स्ट्रेट दिख रहा होगा और ये आपको गल्फ ऑफ मन्नार दिख रहा है। तो प्रश्न पूछ देता है कि भाई यदि हमको चेन्नई तरफ से, चेन्नई तरफ से जाना है कहाँ, श्रीलंका, तो कौन मिलेगा रास्ते में, पाल्क स्ट्रेट। यदि हमको कन्याकुमारी की तरफ से श्रीलंका जाना है तो हमको रास्ते में कौन मिलेगा, गल्फ ऑफ मन्नार। ध्यान दीजिएगा, ये प्रश्न पूछ देता है। ओके, अब हम आते हैं राम सेतु पर। किस पर आते हैं हम अब लोग, राम सेतु पर, जिसे एडम्स ब्रिज भी बोलते हैं। ओके, तो राम सेतु तो आपको पता ही है कि भारत में कहाँ, धनुषकोडी, ये जो इधर इस पोर्शन लगा हुआ है धनुषकोडी से, लेकिन श्रीलंका में ये जो पोर्शन है वो कहाँ से लगा हुआ है। और ये जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट नाम है, आप लोग ध्यान रखिएगा। मन्नार तो आपको दिख रहा ही होगा, इसके आगे बस तलैया लगाइए, ठीक है। तो श्रीलंका के तलैया मन्नार और भारत के धनुषकोडी से राम सेतु जुड़ा हुआ था, जिसे एडम्स ब्रिज भी बोलते हैं। ओके, एक तो ये हो गया एडम्स ब्रिज जो सबसे उत्तर में है, और एक आपको दिखेगा नहीं लेकिन मैं थोड़ा सा कोशिश करता हूँ कि मैं बता दूँ कि कहाँ पर है। ओके, चलिए कोशिश करता हूँ जो दिख ही जाए। नहीं, इसमें तो दिया हुआ नहीं है, लेकिन मैं बता देता हूँ। इधर, इधर आसपास में एक एडम्स पीक है। क्या? एडम्स पीक, जो श्रीलंका की सबसे ऊंची चोटी है। ओके, ध्यान दीजिएगा, यदि आपसे पूछ दिया कि श्रीलंका की सबसे ऊंची चोटी क्या है, एडम्स पीक। ऊंचाई डजेंट मैटर, आपसे नहीं पूछेगा, फिर भी जान लीजिए, दो हज़ार दो सौ तिरालीस मीटर। ओके, तो ये तो हो गई श्रीलंका की बाहरी बातें, ठीक है। अब आइए श्रीलंका के अंदर चला जाए, कुछ श्रीलंका के अंदर के बारे में जानते हैं हम लोग, ठीक है दोस्तों। तो श्रीलंका की पुरानी राजधानी कैंडी थी। कैंडी आपको कहीं दिख रहा है, जो कैंडी क्रश करते हैं वो वाला कैंडी नहीं, ये दूसरा कैंडी है। ये देखिए, ये जो कैंडी है ये श्रीलंका की पुरानी राजधानी थी। ओके, और अभी वर्तमान में श्रीलंका की दो दो राजधानी है, इसके बारे में तो आपको पता ही होगा। एक श्री जयवर्धनापुरम कोट्टे आपको दिख रहा होगा, और एक कोलंबो, साथ में दोनों एक ही जगह दिख रहा है। और कोलंबो के बारे में आपको पता ही है कि कोलंबो जो है वाणिज्यिक राजधानी है, कॉमर्शियल कैपिटल। और यदि इंडिया की बात कर ले कॉमर्शियल कैपिटल तो बोला जाता है महाराष्ट्र को, मुंबई को, ठीक है। लेकिन इसकी जो कमर्शियल कैपिटल है ये कोलंबो है, और एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल जो है ये श्री जयवर्धनापुरम कोट्टे है। तो मेन रूप से ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, दोनों ही इंपॉर्टेंट है, तो दो दो इसकी राजधानी है, आप लोग ध्यान रखिएगा। ओके, अब थोड़ा सा और आप जानिए इसके बारे में कि सबसे बड़ी नदी, श्रीलंका की सबसे बड़ी नदी क्या है, तो महाबेली नदी है। कौन आपको दिख रहा होगा, महाबेली गंगा लिखा हुआ, यही श्रीलंका की सबसे बड़ी नदी है। ओके, श्रीलंका चाय का सबसे बड़ा उत्पादक देश तो नहीं है, लेकिन चाय का सबसे बड़ा निर्यातक देश है।
ओके, तो इतनी सारी फैक्ट्स आप लोग श्रीलंका के बारे में याद रखिएगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और एक लास्ट फैक्ट जो कि बार बार पूछ देता है एग्जाम में, हम्बनटोटा बंदरगाह, ठीक है, कि हम्बनटोटा बंदरगाह कहाँ है, तो ये श्रीलंका में है। चीन की नज़र इस पर हमेशा रहती है कि इस पर काबू किया जाए, मतलब इस पर वो अपना पोर्ट बना सके। ओके, तो हम्बनटोटा बंदरगाह कहाँ है, श्रीलंका में है। और जितनी सारी बातें हुई वो सब आप लोग याद रखिएगा। यदि कोई पॉइंट आप लोगों ने मिस कर दिया है तो प्लीज़ उसे कॉपी पर लिख लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये सारे पॉइंट हैं और ये सारे पॉइंट बहुत ज़्यादा है, इनफ है। ओके, तो श्रीलंका से एक क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ देता हूँ कि अशोक ने दो आदमी को, अपने परिवार वालों को ही, एक बेटा को और एक बेटी थी उसकी, ठीक है, तो दोनों को भेजा था श्रीलंका। तो आप लोग नाम बताइए, बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए अशोक ने किस किस को श्रीलंका भेजा था, ठीक है। अब आइए करंट अफेयर्स की ओर चला जाए, काफ़ी ज़्यादा ज्योग्राफी का सेशन हो गया है। प्रश्न की ओर चलते हैं आज का कि निम्नलिखित में से किस संगठन ने पैन बायो कोविड नाइन्टीन नामक दूसरे घरेलू anti rapid antigen test kit को मंजूरी दी है। अच्छा, रैपिड एंटीजन टेस्ट किट मतलब क्या, कि आप लोग घर पर ही इस किट के माध्यम से जल्दी से एकदम बहुत ही कम समय में पता कर सकते हैं कि हाँ भाई मुझे कोरोना के लक्षण है या नहीं, मैं कोरोना पॉजिटिव हूँ या नहीं, ठीक है, ये आपको पता चल जाएगा। और इस तरह के टेस्ट किट को मंजूरी कौन देता है, तो हमारा आई सी एम आर। कौन दोस्तों, ध्यान रखिएगा, आई सी एम आर इस तरह के टेस्ट किट को मंजूरी देता है, ठीक है। तो इसने इसको भी मंजूरी दी है आई सी एम आर ने, ठीक है। अब आइए एक्स्ट्रा मसाला की ओर चलते हैं। ये आई सी एम आर ने कोविड नाइन्टीन की टेस्टिंग के लिए किस होम टेस्टिंग किट को मंजूरी प्रदान कर दी है? तो पहले तो कोविसेल्फ को मंजूरी प्रदान की गई थी, अब ये इसको, इसको पेन बायो को, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। Drugs control general of India ने किसके द्वारा विकसित एंटी कोविड दवा टू डीऑक्सी डी ग्लूकोज के आपातकालीन उपयोग के लिए अपनी मंजूरी दे दी है? तो डी आर डी ओ ने। ओके, किस देश ने एक मिनट में कोविड नाइन्टीन का पता लगाने के लिए अस्थायी रूप से ब्रेथ एनालाइजर टेस्ट को मंजूरी दी है? तो सिंगापुर, मतलब सूंघ कर। ओके, निम्नलिखित में से किस संगठन ने डीप कोबैन नामक एक कोविड नाइन्टीन एंटीबॉडी डिटेक्शन किट विकसित की है? तो ये डी आर डी ओ के द्वारा। और आप लोगों ने कल ही एक और न्यूज़ पढ़ा था कि चाइना का जो वैक्सीन था सिनोवैक, उसको भी अब मंजूरी मिल गई है इमरजेंसी यूज में डब्ल्यू एच ओ के द्वारा, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा कि पैन बायो एक रैपिड एंटीजन टेस्ट है, ओके, इसको आई सी एम आर के द्वारा भी मंजूरी मिल गई है कोविसेल्फ के बाद। ओके, अब आइए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न क्या है उसको देखा जाए। किस अंतरिक्ष एजेंसी ने 2028 और 2030 के बीच शुक्र पर दो नए रोबोटिक मिशन डेविंसी प्लस और वेरिटास शुरू करने की अपनी योजना की घोषणा की है? Which space agency has announced its plans to launch two new robotic mission to Venus between 228 and 2030? और दोनों मिशन का नाम डेविंसी प्लस एंड वेरिटास। ओके, तो नासा के द्वारा ये घोषणा की गई है, national aeronautics space administration. Okay, तो नासा के द्वारा ये घोषणा की गई है कि भाई 2028 और 2030 में हम लोग डेविंसी प्लस और वेरिटास मिशन शुरू करेंगे। एक रोबोटिक मिशन होगा, मतलब रोबोट को भेजा जाएगा कहाँ, किस पर, शुक्र पर। ओके, वीनस, ठीक है, ध्यान रखिएगा शुक्र पर। और हमारा जो है इसरो का जो शुक्र का मिशन है वो तो डायरेक्ट आपको पता ही है, शुक्र मिशन ही है, मिशन वीनस ही है। जिस तरह से मिशन मंगल था उसी तरह से मिशन वीनस भी है। और वर्तमान में हम लोग फुल फोकस गगनयान पर किए हुए हैं दो हज़ार बाईस में जो आने वाला है। ओके, अब आइए एक्स्ट्रा मसाला की ओर चलते हैं। कुछ हाल फिलहाल का न्यूज आपको मिलेगा अंतरिक्ष से रिलेटेड। देखिए क्या है कि नासा के अंतरिक्ष यान Parker solar soap sorry Parker solar probe ने किस ग्रह से एक प्राकृतिक रेडियो सिग्नल की खोज की है? तो ये शुक्र ग्रह से। ओके, नासा लगा हुआ है कि अब भाई शुक्र की ओर चला जाए। जजेरो क्रेटर जिसकी तस्वीरें हाल ही में खींची गई है, किस खगोलीय पिंड में क्रेटर है? मंगल में। निम्नलिखित में से किस एजेंसी के द्वारा एक नई अर्थ सिस्टम ऑब्जर्वेटरी की स्थापना की गई है जो जलवायु परिवर्तन, जंगल की आग, तूफान ये सब का देखभाल करेगा? तो ये नासा। ओके, किस अंतरिक्ष एजेंसी ने चंद्रमा की सतह पर पानी की उपस्थिति की पुष्टि की है? ये नासा कई बार कर चुका है। सर्वाधिक गर्म ग्रह कौन है? शुक्र। ध्यान रखिएगा, सूर्य जो हमारा है उसके निकट का सबसे ग्रह है बुध, लेकिन सर्वाधिक गर्म ग्रह कौन है? शुक्र। और शुक्र के बारे में आपको पता ही होगा, सभी ग्रह पश्चिम से पूर्व की ओर चलते हैं, लेकिन शुक्र उल्टा चलता है, पूर्व से पश्चिम की ओर चलता है। देखिए, इसी कारण से सूर्योदय पश्चिम दिशा में उधर होता है। तो प्रश्न भी आगे आपके सामने आया हुआ है कि वह ग्रह जिस पर सूर्योदय पश्चिम दिशा में होता है, तो एक तो शुक्र जिसकी चर्चा मैंने अभी की, और एक अरुण। ओके, ये दोनों ग्रह उल्टा चलता है, इसलिए उधर जो है ना सूर्योदय किस दिशा में होता है? पश्चिम दिशा में। ओके, तो ये सारी बातें थी, ये सारा प्रश्न था, आप लोग ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। मिशन वीनस है नासा के द्वारा, कौन कौन सा मिशन है? डेविंसी प्लस और वेरिटास। ओके, एक 2028 में और एक 2030 में। ओके दोस्तों, अब चलिए अगले प्रश्न की ओर चला जाए। दोस्तों श्रीलंका के बारे में मैंने इतना सारा फैक्ट्स बताया, फिर भी मुझे अभी याद आया कि एक दो फैक्ट्स मैं छोड़ दिया हूँ, कोई नहीं छूट गया गलती से, फिर कभी आपको बता दिया जाएगा। जैसे कि सबसे ज़्यादा वहाँ कौन सी जनजाति है या कौन सी जाति है, तो सिंहली के बारे में आपको पता ही होगा, उसकी भाषा भी सिंहली है, सबसे ज़्यादा सिंहली बोली जाती है, फिर तमिल बोली जाती है। ये सारी बात भी आपको पता होनी चाहिए, फिर कभी बताऊंगा। ओके, पहले इतनी सारी बात को आप लोग याद रखिए। तब तक चलिए एस डी जी की ओर। एस डी जी मतलब सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स। ओके, प्रश्न को पढ़िए। तीन जून को आई नीति आयोग के S D G India index 2020-21 report के अनुसार कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर है? According to NITI Aayog S D G India index 2021 report which came on June third, which state has topped? तो एज यूजुअल केरला टॉप पर है। सबसे पहले तो आपको ये याद रखना है कि एस डी जी जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स इंडेक्स है ये कौन जारी करता है? तो ये नीति आयोग जारी करता है। टॉप पर कौन है दोस्तों? फर्स्ट नंबर पर है केरला। यदि सेकेंड पर बात कर लिया जाए तो तमिलनाडु और हिमाचल प्रदेश संयुक्त रूप से सेकेंड पर है, और फर्स्ट सेकेंड इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। और एक लास्ट की बात कर लीजिए तो लास्ट में आपको मिलेगा कौन? हमारा बिहार हमारा झारखंड और हमारा असम। ओके, ये तीनों लास्ट पर है, बिहार, झारखंड, असम, ये तीनों लास्ट पर आते हैं। ओके, टॉप पर केरला, सेकेंड पर तमिलनाडु और हिमाचल प्रदेश, और लास्ट में बिहार, झारखंड और असम है। ओके, ध्यान रखिएगा। अब आइए एक्स्ट्रा मसाला की ओर चला जाए कि S D G India index twenty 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 one सूचकांक में सबसे खराब प्रदर्शन करने वाले राज्य कौन हैं? तो मैं तो पहले ही बता रखा हूँ आप लोगों को कि बिहार, झारखंड और असम सबसे खराब हैं। यदि केरला की बात कर ली जाए कि इसकी स्कोर क्या है तो 75 स्कोर है। ओके, ऊर्जा रूपांतरण सूचकांक 2021 की रिपोर्ट के मुताबिक 115 देशों की लिस्ट में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है दोस्तों? तो ये सत्तासी कुछ इंडेक्सेस के बारे में दिए हुए हैं, इसके बारे में आप लोग जानते चलिए। हाल ही में वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2021 प्रकाशित किया गया है। इस सूचकांक में 180 देशों में भारत किस स्थान पर है? तो 142 स्थान पर है। फर्स्ट पर कौन है? नॉर्वे। और ये वाला जो न्यूज़ है काफ़ी ज़्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पक्का पेपर में आएगा। ओके, अगला है कि हाल ही में जारी इंक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स 2021 में शीर्ष पर कौन सा देश है? तो स्वीडन शीर्ष पर है, इंडिया उनचासवां रैंक है। ओके, हाल ही में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट जारी की है। अब ये प्रश्न भी पूछा जाने लगा है वही कि ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट कौन जारी करता है? तो ये वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, ध्यान रखिएगा। ओके, और एक सौ छप्पन देशों के बीच में भारत को कौन सा स्थान दिया गया है? 140। हाल काफ़ी बुरा है। अगला है कि हाल ही में आई आईपी इंडेक्स 2021 के अनुसार भारत की रैंक क्या है? तो 2020 में भी 40 थी और 2021 में भी 40 ही है। आईपी इंडेक्स मतलब समझते हैं ना, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स, बौद्धिक संपदा सूचकांक। ओके, इसमें भारत की रैंक 40 है, पिछले साल भी 40 ही था। ओके, अब अगले प्रश्न की ओर चला जाए। इसमें बहुत सारी बातें हो गई, देखते हैं अब अगला प्रश्न आपके लिए फिर से आ गया है एक नई खबर लेकर। क्या है प्रश्न को पढ़िए कि हर वर्ष 4 जून को कौन सा दिवस मनाया जाता है? Which day is celebrated on fourth June every year? तो हिंसा के शिकार मासूम बच्चों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस। ओके, English में मैंने उस समय भी बताया था, फिर से बताता हूँ, international day of innocent children victims of aggression. ठीक है, कब मनाया जाता है? तो 4 जून को। काफ़ी लंबा चौड़ा दिवस है। अब आइए एक्स्ट्रा मसाला में जानते हैं कुछ बातों को कि मानव दुर्व्यवहार एवं बालाश्रम का निषेध संविधान के कौन से अनुच्छेद से संबंधित है? तो शोषण का अधिकार आपको पता ही है, तेईस चौबीस में ही है। अगला है कि कारखानों आदि में बालकों के नियोजन का निषेध संविधान के कौन से अनुच्छेद से संबंधित है? तो आपको दोनों मिल गया कि 24, ओके, और इसमें 23, और इसमें 24 में है कि 14 वर्ष से कम को आपको नहीं लगाना है कोई भी कारखानों में, ये ध्यान रखिएगा। एज भी पूछ देता है कि कब तक, तो 14 वर्ष से अधिक होने चाहिए, 14 वर्ष से कम नहीं होने चाहिए। ओके, अब जून से संबंधित महत्वपूर्ण दिवस तो अभी तो एक दो आया ही है, विश्व साइकिल दिवस।
विश्व साइकिल दिवस तीन जून को मनाया जाता है। ओके, दो दो बार कॉपी हो गया, एक गलत है। विश्व साइकिल दिवस तीन जून को मनाया जाता है, ठीक है, बस ध्यान रखिएगा। अब आइए, और ज़्यादा कुछ नहीं इसके बारे में, ये सारा यूएन करते रहता है। अब हम लोग अगले प्रश्न की ओर चलेंगे कि भारत और किस देश के बीच औद्योगिक ऊर्जा दक्षता को बढ़ावा देने के लिए, ध्यान रखिएगा, इंडस्ट्रियल एनर्जी इफिशियंसी को बढ़ावा देने के लिए, कल था स्मार्ट सिटी वगैरह को बनाने के लिए जापान से, आप लोगों को याद होगा, और आज है इंडस्ट्रियल एनर्जी इफिशियंसी को बढ़ावा देने के लिए किस देश के साथ एक नया कार्य प्रवाह शुरू किया गया है। A new work flow has been launched between India and which country to promote industrial energy efficiency. तो इंडिया और यूनाइटेड किंगडम के बीच में ये शुरू किया गया है industrial energy efficiency. United Kingdom मतलब क्या क्या होता है आप लोगों को पता है ना? नहीं पता है तो थोड़ा सा जान लीजिए। यूनाइटेड किंगडम आपको फोटो से साफ स्पष्ट हो जाएगा। इंग्लैंड, स्कॉटलैंड, नॉर्दर्न आयरलैंड और वेल्स जब जुड़ते हैं चारों, तब ये यूनाइटेड किंगडम कहा जाता है। ओके, ध्यान रखिएगा, इंग्लैंड, वेल्स, स्कॉटलैंड और नॉर्दर्न आयरलैंड ये सब जब जुड़ते हैं तब इसको यूके अर्थात यूनाइटेड किंगडम कहते हैं। ओके, और इसी के साथ भारत ने औद्योगिक ऊर्जा दक्षता को बढ़ावा देने के लिए एक नया कार्य प्रवाह शुरू किया है। ठीक है, चलिए अब एक्स्ट्रा मसाला की ओर चलते हैं, देखते हैं क्या-क्या प्रश्न आपके लिए है। कुछ प्रश्न अब इसमें आपके लिए छोड़ा जाएगा। यूनाइटेड किंगडम किस महादेश में है? ये तो काफ़ी इजी सा प्रश्न है, यूरोप में है। यूनाइटेड किंगडम की राजधानी कहाँ है? तो इसकी राजधानी London. Okay, next United Kingdom में कौन-कौन सा देश आता है? तो अभी आप लोगों को मैंने बताया नॉर्दर्न आयरलैंड, स्कॉटलैंड, इंग्लैंड और वेल्स। ओके, यूनाइटेड किंगडम के प्रधानमंत्री अभी कौन है वर्तमान में? Theresa May. ओके, तो ये सारी बात आप लोग याद रखिएगा, आपके लिए इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ओके, और आई होप कि आज आपको करंट अफेयर से ज़्यादा ज्योग्राफी की क्लास लग रही होगी, तो कोई नहीं, ज्योग्राफी आप लोग करते चलिए, मेरा वादा है ज्योग्राफी आपका बहुत बढ़िया हो जाएगा, खासकर वर्ल्ड वाला और इंडिया वाला पोर्शन। ओके, चलिए देखते हैं अगले प्रश्न की ओर। केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने किस फसल के लिए अधिक उपज देने वाली किस्मों के बीज वितरित करके एक बीज मिनी किट कार्यक्रम का शुभारंभ किया है? ओके, किसके द्वारा? केंद्रीय कृषि मंत्री। और केंद्रीय कृषि मंत्री वर्तमान में कौन है? तो नरेंद्र सिंह तोमर है। इन्होंने अधिक उपज देने वाली किस्मों के बीज वितरित करके एक बीज मिनी किट कार्यक्रम का शुभारंभ किया है। और ये जो बीज थे ये किस फसल के थे? तो तिलहन और दलहन के थे। और वैसे भी आपको पता है तिलहन दलहन के उत्पादन में हम सब टॉप पर है, खासकर दलहन के उत्पादन में। ओके, एक्स्ट्रा मसाला की ओर चला जाए, ज़्यादा कुछ नहीं इसके बारे में। कुछ योजना के बारे में देखिए क्या क्या है, थोड़ा सा मैं इसको ऊपर कर लेता हूँ जहाँ से डिस्टर्बेंस ना हो। कि हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा ग्राम उजाला योजना, काफ़ी बार ये प्रश्न हो गया है, बिहार के आरा जिले से ग्राम उजाला योजना, जो उजाला योजना था उसी का ही अगला पार्ट है। ओके, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम कब लॉन्च किया गया है? काफ़ी बार ये प्रश्न पूछा गया है, मोस्ट पॉपुलर प्रश्न है और आगे भी पूछा जाता रहेगा।
ठीक है, पीएम वाणी योजना का संबंध किससे है? तो फ्री वाईफाई कनेक्शन से है कि लोगों को फ्री वाईफाई कनेक्शन मिले इसके लिए। पीएम स्वनिधि योजना, स्वनिधि योजना किसके लिए है? सबसे पहले तो यही आपसे पूछेगा, तो स्ट्रीट वेंडर्स के लिए। और इसके तहत इन लोगों को कितने ऋण दिया जाएगा? तो दस हज़ार का। ओके, हाल ही में कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए किस राज्य सरकार के द्वारा आपातकालीन ऋण योजना की शुरुआत की गई? तो ये हरियाणा के द्वारा। सभी सरकारें अपने स्तर पर जुड़ी हुई है ताकि कोई भी मृत्यु ना हो। ओके, लेकिन जो होना है वो तो होगी ही रहेगा, हम लोग अपना बेस्ट देने में लगे हुए हैं। ओके, तो आप भी अपना बेस्ट देते रहिए। ठीक है दोस्तों, अब अगले प्रश्न की ओर मूव किया जाए। ये प्रश्न को मैं एक बार थोड़ा सा रिकैप कर लूँ कि क्या प्रश्न था। तो नरेंद्र सिंह तोमर ने तिलहन और दलहन फसल के लिए अधिक उपज देने वाली किस्मों का बीज वितरित करके एक बीज मिनी किट कार्यक्रम का शुभारंभ किया है। और नरेंद्र सिंह तोमर कौन है वर्तमान में? केंद्रीय कृषि मंत्री। ओके, अब आइए अगले प्रश्न की ओर देखा जाए। अगला प्रश्न क्या है? प्रश्न है कि भारत के साथ किस संगठन ने सिक्किम में सड़क उन्नयन परियोजना की तैयारी का समर्थन करने के लिए तत्परता वित्त पोषण ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? With which organisation India has signed readiness financial loan agreement to support road upgradation project preparation in Sikkim. तो सिक्किम ने एडीबी के साथ समझौता किया है। एडीबी का मतलब तो आप लोग जानते ही होंगे, एशियन डेवलपमेंट बैंक, एशियाई विकास बैंक। आप लोग बताइए कि एशियाई विकास बैंक के वर्तमान में प्रमुख कौन है? ओके, और ये जो लगभग ये जो समझौता हुआ है ना, या मतलब ऋण जो लिया गया है लगभग 200 करोड़ का ऋण लिया गया है। ओके, किस लिए? सड़कों का विकसित करने के लिए, मतलब सड़क उन्नयन परियोजना की तैयारी का समर्थन करने के लिए। ठीक है, आइए चलिए एडीबी के चीफ के बारे में दिया हुआ है, छोड़िए आप लोग मत बताइए। देखते हैं क्या आपसे एक्स्ट्रा मसाला के और प्रश्न है। पहला तो आपको दिख रहा होगा कि headquarter of ADB, Asian Development Bank का मुख्यालय कहाँ है? मनीला, फिलीपींस में। और आप लोगों को याद हो कुछ दिन पहले ही मैं बताया था कि अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र का भी हेडक्वार्टर कहाँ है? मनीला, फिलीपींस में ही है। ओके, वर्तमान में इसके प्रेसिडेंट कौन है? मस्तागु आसाकावा। ठीक है, अगला है कि हाल ही में भारत सरकार के खनन मंत्रालय और किस देश के उत्पादन विकास मंत्रालय की खनन नीति के सचिवालय के बीच समझौता किया गया? तो ये अर्जेंटीना के बीच, ये तो मैं कल ही पढ़ाया था आप लोगों को। अगला है कि भारत और किस देश ने शैक्षणिक और अनुसंधान सहयोग के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया? तो ये जापान। और हाल ही में कृषि मंत्रालय ने छह राज्यों में सौ गांवों के लिए पायलट कार्यक्रम, ये तो माइक्रोसॉफ्ट वाला है जिसकी चर्चा कल भी की गई थी। ओके दोस्तों, और एक और है कि हाल ही में भारत और किस देश ने द्विपक्षीय सहयोग को बढ़ावा देने के लिए पांच समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? ये बांग्लादेश के द्वारा किया गया है। ठीक है, मेन रूप से आपको याद रखना है कि अब तो केंद्र सरकार के साथ साथ अन्य राज्य सरकारें भी अनेक संस्थाओं से ऋण लेने लगी है, अनेक देशों से क्या करने लगी है, अपना समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर करवाने लगी है, ताकि उनके राज्य का भी अधिक से अधिक विकास हो सके। ओके, तो इसी कड़ी में फिलहाल एडीबी से ऋण याचिका की है किसने, सिक्किम ने, ताकि सड़क उन्नयन परियोजना को बढ़ावा दिया जा सके। ठीक है दोस्तों, अब अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। हमारा अगला और आज का अंतिम प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य में केंद्रीय गृह मंत्री श्री अमित शाह के द्वारा नौ ऑक्सीजन संयंत्रों का उद्घाटन किया गया है? तो इनका गृह राज्य, गृह राज्य कौन सा है? गुजरात। तो अमित शाह ने अपने गृह राज्य गुजरात में नौ ऑक्सीजन संयंत्रों का उद्घाटन किए हैं। ओके, विजय रूपानी भी मौजूद थे उस समय और इन्होंने उद्घाटन के बाद एक छोटा सा जो ज्ञापन होता है, धन्यवाद ज्ञापन, उसमें बताया इन्होंने कि भाई मोदी सरकार जो है काफ़ी कम समय में सेकेंड वेव पर काबू पाने में सफल रही है, लेकिन फिर भी काफ़ी कम समय भी बहुत ज़्यादा समय था, रोज़ तीन तीन लाख के आसपास केस आते थे। अब तो फिलहाल आप लोगों को पता होगा कि एक लाख के आसपास केस आने लगे, एक लाख बीस हज़ार कल केस आया था शायद। ओके, तो अब तो थोड़ा सा काबू पा लिए हैं, लेकिन हो सकता है इसकी लगभग ये बात तय है कि इसका तीसरा वेव भी आना है। ओके, और फर्स्ट वेव तो ज़्यादा बुजुर्गों के लिए घातक सिद्ध हुआ, सेकेंड वेव में आप लोगों ने देखा कि ये खासकर नौजवानों के लिए था। और थर्ड वेव ऐसा आशंका है, ऐसी ऐसी घोषणा की जा रही है, मतलब कि ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि थर्ड वेव बच्चों के लिए होगा। ठीक है, तो खैर छोड़िए ये सब बात, जो होगा सो देखा जाएगा, इतना ज़्यादा क्या सोचना। प्रश्न की तरफ हम लोग आते हैं कि गृह मंत्री के द्वारा गुजरात में नौ ऑक्सीजन संयंत्रों का उद्घाटन किया गया। ओके, चलिए अब एक्स्ट्रा मसाला की ओर देखते हैं कि हाल ही में रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ शॉर्ट में जिसको बोलते हैं, के द्वारा 500 बेड वाले कोविड देखभाल अस्पताल का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? यह प्रश्न भी कल हुआ था उत्तराखंड में, और उत्तराखंड अभी फिलहाल वात्सल्य योजना के कारण चर्चा में है। अगला है कि राष्ट्रीय दिव्यांग सशक्तिकरण केंद्र का उद्घाटन कहाँ हुआ है? यह प्रश्न काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, हकीमपेट तेलंगाना में। ओके, प्रथम गाय अस्पताल का उद्घाटन किस पूर्वोत्तर राज्य में किया गया? तो ये असम में किया गया था। ओके, भारत के पहले इंडो कोरियन फ्रेंडशिप पार्क का उद्घाटन संयुक्त रूप से कहाँ किया गया? तो ये दिल्ली में। और अगला है कि हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री के द्वारा पहले विश्व कौशल केंद्र का उद्घाटन किया गया है? इस प्रश्न का उत्तर क्या करना है आपको कमेंट में देना है, क्योंकि आज आप लोगों को शायद एक ही प्रश्न मिला है और ये दूसरा प्रश्न है। इसके साथ ही हम लोग चलते हैं question of the last day की ओर, देखते हैं क्या है question of the last day कि कौन सा संगठन global electric vehicle outlook report जारी करता है। ओके, तो बहुत सारे लोगों ने इसका जवाब दिया और इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है दोस्तों कि इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी। कौन? International energy agency global electric vehicle outlook report जारी करता है। ओके, अब आइए क्वेश्चन ऑफ द डे की ओर चला जाए। क्वेश्चन ऑफ द डे क्या है कि किस राज्य सरकार ने कोरोना मुक्त ग्राम प्रतियोगिता शुरू की है? Which state government has started corona free village competition. इन चारों ऑप्शंस में आपको सही उत्तर चुनकर जल्दी से कमेंट करना है।
तो दोस्तों प्लीज़ आप लोग उत्तर दिया कीजिए कम से कम, जो भी लोग देखते हैं, जितने भी लोग देखते हैं। अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट में करके बताइए। ओके, जहाँ कोई बात हो, जहाँ हमसे गलती हुई हो, बेझिझक बताइए। ओके, और आई होप कि आपको कंट्री न्यूज़ वाला सेशन काफ़ी अच्छा लगेगा। तो दोस्तों वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा ताकि वो लोग भी विदेशों के बारे में या अन्य देशों के बारे में बहुत सारी नए नए फैक्ट्स को जान सके। ओके, मिलता हूँ आपसे अगले दिन अगले वीडियो में। ख्याल रखिएगा अपना। जय हिंद, शिवम साइनिंग ऑफ।